Hello viewers, notebook IAS में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे महाजनपदों के उदय के बारे में। बुद्ध के जन्म के पूर्व छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारतवर्ष 16 जनपदों में बटा हुआ था। इनकी जानकारी हमें बौद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय से मिलती है। नीचे दी गई सारणी में महाजनपद, राजधानी तथा क्षेत्र और उनके आधुनिक स्थान का वर्णन दिया गया है। जैसे कि अंग महाजनपद की राजधानी चंपा थी और यह भागलपुर मुंगेर वर्तमान में बिहार में स्थित है। दूसरा है मगध, इसकी राजधानी गिरिव्रज अथवा राजगृह थी। यह वर्तमान में पटना गया बिहार में स्थित है। तीसरा है काशी, इसकी राजधानी वाराणसी थी। यह वाराणसी के आसपास उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है। वत्स, इसकी राजधानी कौशाम्बी थी। इलाहाबाद के आसपास उत्तर प्रदेश क्षेत्र में यह स्थित है। पांचवा है वज्जी, इसकी राजधानी वैशाली अथवा विदेह अथवा मिथिला थी। यह वर्तमान में वैशाली, मुजफ्फरपुर, दरभंगा के आसपास का क्षेत्र है। छठा है कोसल, इसकी राजधानी श्रावस्ती है। यह फैजाबाद, गोंडा, बहराइच उत्तर प्रदेश के आसपास के क्षेत्र में स्थित है। सातवां है अवंती, इसकी राजधानी उज्जैन अथवा महिष्मती थी। यह वर्तमान में मालवा मध्य प्रदेश में स्थित है। आठवां है मल्ल, इसकी राजधानी कुशावती थी। यह वर्तमान में देवरिया बस्ती गोरखपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। नौवां महाजनपद है पंचाल, इसकी राजधानी अहिच्छत्र अथवा काम्पिल्य थी। यह वर्तमान में बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश क्षेत्र में स्थित है। दसवां है चेदी, इसकी राजधानी शक्तिमती थी। यह वर्तमान में बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश क्षेत्र में स्थित है। ग्यारहवां है कुरु, इसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ थी। यह दिल्ली, मेरठ एवं हरियाणा के कुछ क्षेत्रों में विस्तृत था। बारहवां है मत्स्य, इसकी राजधानी विराटनगर थी। यह जयपुर, अलवर, भरतपुर, राजस्थान के आसपास के क्षेत्र में विस्तृत था। तेरहवां है कंबोज, इसकी राजधानी हाटक थी। यह राजौरी एवं हजारा क्षेत्र के आसपास विस्तृत था। चौदहवां है सूरसेन, इसकी राजधानी मथुरा थी। यह वर्तमान में मथुरा और उत्तर प्रदेश के आसपास क्षेत्रों में विस्तृत है। पंद्रहवां है अस्मक, इसकी राजधानी पोटली अथवा पोतन थी। यह वर्तमान में गोदावरी नदी क्षेत्र दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद है। सोलहवां महाजनपद है गांधार, इसकी राजधानी तक्षशिला थी। यह रावलपिंडी एवं पेशावर वर्तमान पाकिस्तान के आसपास का क्षेत्र था। अब नजर डाल लेते हैं नगरीकरण महाजनपदों में व्यापार एवं जीवन पर। छठी सदी ईसा पूर्व का काल आर्थिक प्रगति एवं द्वितीय नगरीकरण का काल कहलाता है। इस काल में कृषि में लोहे का प्रयोग शुरू हुआ, पक्की ईंटों का प्रयोग अधिक किया जाने लगा और सैन्य हथियारों में भी लोहे के प्रयोग के कारण एक क्रांति आई। साम्राज्य का उदय प्रारंभ हुआ और इस प्रकार नगरों के विकास के कारण रोजगार एवं व्यवसाय के भी नए नए सृजन हुए। अरण्यकों में पहली बार नगर शब्द का उल्लेख आया है। इस काल में कुल साठ नगरों की जानकारी मिलती है। बुद्धकालीन छह प्रमुख नगर राजगिरी, चंपा, कौशाम्बी, साकेत, श्रावस्ती एवं वाराणसी थे। महाजनपदों में से अधिकांश व्यापारिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण थे क्योंकि वे भारत के मुख्य व्यापारिक मार्गों पर स्थित थे और इनके सहारे बहुमूल्य सामानों का यातायात होता था। महाजनपदों में इस समय तक विभिन्न प्रकार के व्यवसाय भी प्रचलित हो चुके थे, जिनमें व्यापार व कृषि के अतिरिक्त पशुपालक, दर्जी, हजाम, रसोइये, धोबी, रंगरेज इत्यादि का नाम उल्लेखनीय है।
शासकों के द्वारा विभिन्न प्रकार के विशेषज्ञों को भी बहाल किया जाता था, जिनमें पैदल योद्धा, धनुर्धारी, घुड़सवार, हाथी पर युद्ध करने वाले तथा रथ चलाने वाले सभी थे। नगरीय व्यवसायों में वैद्य, शल्य, चिकित्सक तथा लेखाकार भी सम्मिलित थे। मुद्रा विनिमयकर्ता और गणना भी नगरीय व्यवसाय में आता था। नट यानी कि कलाकार या रंगकर्मी, नटक यानी कि नर्तक, शोकजयिक यानी कि जादूगर, नगाड़ा बजाने वाले, भविष्यवक्ता इत्यादि की भी चर्चा ऐतिहासिक स्रोतों में की गई है। मेले में आयोजित होते थे, जिन्हें समाज कहा जाता था। इसी समय कारसापन, पाद, मासिक, काकीर्ण आदि सिक्कों का भी उल्लेख मिलता है, किंतु आह सिक्का जिसे पंचमार्क सिक्का भी कहते हैं, भारत का प्राचीनतम सिक्का है। इसके प्रथम प्रमाण तक्षशिला में मिलते हैं, क्योंकि तक्षशिला गांधार क्षेत्र में आता था, इसीलिए कई बार इसे गांधारण सिक्का भी कहा जाता था। जान लेते हैं महाजनपदों की राजनैतिक व्यवस्था के बारे में। महाजनपदों में आमतौर पर राजतंत्र था, जहां राजा का शासन होता था, लेकिन गण और संघ के भी उल्लेख ऐतिहासिक स्रोतों में मिलते हैं। ऐसे राज्यों में कई लोगों का समूह शासन करता था और इस समूह का प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। जैन महावीर और गौतम बुद्ध ऐसे ही गणों से संबंधित थे। जैन महावीर वज्जी संघ के ज्ञात्रिक कुल के थे, जबकि बुद्ध का संबंध शक्य गण से था। बुद्ध के पिता शुद्धोधन कपिल वस्तु के शाक्य गण के राजा थे। ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल Notebook IAS को।